यात्रियों का यह हंगामा दिल्ली एयरपोर्ट पर बरपा है। ये यात्री सरकारी एयरलाइंस कंपनी एयर इंडिया के हैं, जिनकी फ्लाइट समय पर उड़ नहीं पाई। दिल्ली ही नहीं बल्कि देश विदेश में जहां जहां एयर इंडिया की फ्लाइट्स आती जाती हैं, वहां के एयरपोर्ट्स पर भी इसी तरह से मुसाफिर हलकान रहे। दरअसल एयर इंडिया का सर्वर करीब 5.5 घंटे तक ठप पड़ा रहा और इस दौरान घरेलू और इंटरनेशनल उड़ानों पर इसका काफी असर पड़ा।
हम करीब 4:30 बजे से खड़े हैं। मेरी फ़्लाइट के लिए मुझे मैसेज आया था करीब करीब कि 2 घंटे पहले पहुंच जाइए। बोर्डिंग टाइम था 6:40 का और फ़्लाइट थी 7:15 की। और अभी ये लोग 3:30 बजे से लोग खड़े हैं और यहाँ से कुछ नहीं बता रहे हैं और ये बोल रहे हैं there server is down.
सवेरे 3:30 बजे से जो एयर इंडिया का पैसेंजर सर्विसेज सिस्टम है, जो चेक इन को, बैगेज को और रिजर्वेशन को कंट्रोल करता है, इसको मेंटेनेंस के लिए लिया गया था 1 घंटे के लिए। ये SITA ने लिया था। SITA एक कंपनी है इंटरनेशनल जो ये पैसेंजर सर्विसेज सिस्टम को देख रेख करती है, उसको चलाती है। उसके बाद ये सिस्टम डाउन हो गया, जिससे काफ़ी फ्लाइट्स डिसरप्ट हुई हैं।
महाराजा के नाम से मशहूर एयर इंडिया के SITA सर्वर में तड़के 3:30 बजे दिक्कतें आनी शुरू हुई। सुबह की फ्लाइट से जाने वाले यात्री जब एयरपोर्ट पर पहुंचे तो सर्वर डाउन होने के चलते बोर्डिंग पास ही नहीं निकल पाया, जिसके बाद हंगामा शुरू हो गया। दरअसल जिस सर्वर की वजह से एयर इंडिया की फ्लाइट्स में दिक्कतें हुई वो मल्टीनेशनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी SITA का है। SITA एयरलाइंस ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को खास तौर पर सर्विसेज मुहैया कराती है। इन सर्विसेज में IT से लेकर टेलीकम्युनिकेशन तक शामिल है। इसी SITA सर्वर के जरिए ही मुसाफिरों को फ्लाइट्स के लिए बोर्डिंग पास इशू होता है। दुनिया भर की एयर ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री में SITA सर्वर का ही प्रयोग होता है और भारत की अधिकतर पैसेंजर फ्लाइट्स में भी इसी सर्वर का इस्तेमाल होता है। इसी SITA सर्वर ने मुसाफिरों को रुलाया तो सुबह 8:05 पर एयर इंडिया ने ट्वीट कर माफी भी मांग ली। एयर इंडिया ने ट्वीट में लिखा कि सर्वर डाउन होने की वजह से दुनिया भर में हमारी कुछ फ्लाइट्स प्रभावित हुई हैं। सिस्टम को ठीक करने में हम जोर शोर से जुटे हुए हैं। यात्रियों को हुई असुविधा के लिए हमें खेद है।
एयर इंडिया का पूरा टॉप मैनेजमेंट सब जगह, पूरे नेटवर्क में सब जगह मैनेजमेंट पूरा पहुंच गया था एयरपोर्ट्स पे और कंट्रोल पे। और अभी करीब 8:45 बजे के करीब ये सिस्टम रिस्टोर हो गया है। तो इसकी वजह से जो यात्रियों को असुविधा हुई है, फ्लाइट डिले हुई है, उसके लिए हम लोग को बहुत खेद है। और आज हम लोग कोशिश करेंगे कि शाम तक पूरी हमारी फ़्लाइट्स ठीक से आ जाए, समय पे जानी शुरू हो जाए। बट आज दिन में काफ़ी डिलेज़ होंगी, करीब 2 घंटे की डिलेज़ मैं एक्सपेक्ट करता हूँ ज़्यादातर फ़्लाइट्स में होंगी।
गनीमत रही कि 5.5 घंटे की मशक्कत के बाद सर्वर को दुरुस्त कर लिया गया, लेकिन इस वजह से महाराजा के मुसाफिरों को जो मुश्किलें हुई उसका कोई जवाब देने वाला नहीं है। Bureau report, Zee Media.